कि आया एक दोर भी आपके सामने आया एक दोर भी आपके सामने बेटे पीते सराब बापके सामने आया एक दोर भी आपके सामने बेटे पीते सराब बापके सामने और पैदा एक ही घर में पैदा दो दुस्मन हुए भाई भाई ये अब आपके सामने किसी से लड़ने कोई नहीं जाता भाई भाई आपस में लड़ते हैं इस पर लेका है कि भाई भाई ये अब आमने सामने और मॉडलिंग है जमाना या मॉडल है सब मॉडलिंग है जमाना या मॉडल है सब बेटियां बेदब बापके सामने यू तो रिस्तों के भी अब डिरामा हुए पैदा घर घर में अब कंस मामा हुए पैदा घर घर में अब कंस मामा हुए कतल करते हैं बेटे भी माबाप का दोस्त डस्ते हैं अब डर नहीं सापका एक का एक से काम चलता नहीं दूसरा भी तो दिल से निकलता नहीं एक का एक से काम चलता नहीं दूसरा भी तो दिल से निकलता नहीं और इंसानियत के अब तो बलतकार देखिए कि इनसानियत के अब तो बलतकार देखिये चोरों पे इसी बंगला और कार देखिये किसी एक का किसी एक से चलता ही नहीं काम हर एक के महबूब चार-चार देखिये हर एक के महभूब चार चार देखिए और हैं घर के गेट बंद बंद घर की खड़कियां हैं घर के गेट बंद बंद घर की खड़कियां दर डर के घर से बाहर निकलती हैं लड़कियां दर डर के घर से बाहर निकलती हैं लड़कियां और खाते हैं गूस जेब और बरते हैं पेटियां इंसाप के लिए तो बटकती हैं बेटियां इन्साप के लिए तो बटकती हैं बेटियां निर्दोस थी जो मारी गई निर्बया आशेपा निर्दोस थी मारी गई निर्बया आशेपा ये सोच कर आज भी रोती हैं बेटियां बहुत शुब्रिया बहुत शुब्रिया बहुत शुब्रिया एक कहानी थी और ये सच पे आ इक एटेश करेगी कहीं ना कहीं आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ हो कि एक ऐसा कर रभ़र जो बेहत गरीब एक ऐसा परभ़र जो किसी से लरा नहीं एक ऐसा परभार जसकी किसी से को जुस्टमन ही नहीं लेकिन कि इस परभ़र में सहत बाई और साθητόपक्त आपस में एक दूसरे के दुस्मन सातों एक दूसरे दुस्मन और दुस्मन ही ऐसी के एक भाई दूसरे भाई का अंड्रिबियर तक चुरा ले इसमें हसी भी लगए आपको एक भाई किसी भाई के बाहर बल्ब लगाया तो उसको भी चुरा ले और नफरत आपस में ऐसी के मा अगर किसी दूसरे भाई के साथ है तो मा को दूसरा भाई डायन बोले तो यह किसी की मा के साथ हो तो कोई अच्छा नहीं लगेगा इसे तो इसमें साथ भाईयों में जब गरीबी का हालात बहुत होते हैं तो इन में से एक भाई ओवरता है जिसका नाम राज होता है और राज जिन्दकी में यह ठान लेता है कि मुझे बहुत कुछ करना अपने लिए और अपने परवार के लिए तो राज एक चोटा साइकल का काम सुरू करत उसे सब्र नहीं होता यानि कि बहुत गरीबी है और बहुत पैसा कमाना है उसके साथ वो क्या करता है चित्रकारी करता है चित्रकारी में भी पैसा कमाता है लेकिन उसे उतना पैसा नहीं मिलता वो संगीत गारी करता है संगीत कारी में भी इतना कुछ नहीं होता तो वो मौ गरीबी घर की दूर हो सकती है अचानक से उसके छोटे वाई की तबियत खराब हो जाती है जिसका नाम था ताज ताज की तबियत खराब हो जाती है तो बड़ा वाई राज क्या करता है कि वो अपना सारी दौलत अपने चोटे भाई के इलाज में लगा देता है बड़ा भाई ये दो भाई सबसे चोटे हैं तो बड़ा भाई राज अपने चोटे भाई की बीमारी में सारा पैसा लगा देता है ये देखके जो पांच भाई बड़े हैं वो जल जाते हैं कि ये भाई सिर्फ चोटे भाई क सताने के लिए कुछ ऐसा प्लान मनाते हैं जिसमें ये फस जाएं और बरबाद हो जाएं दोनों तो जो बड़े भाई हैं वो प्लान मनाते के राज की बीबी को गायब कर दिया जाए और गायब करके इस पर मडर का इल्जाम लगा दिया जाएं तो वही प्लानिंग उनकी होत कुछ टाइम बीटता है उसके बाद राज उसमें बरी हो जाता है समाज में भी वैसे भी हर तरह से फिर एक हाथसा घर के अंदर होता है एक जबान बेटा भाईयों में से उसका एक्षिडेंटली मतलब कुछ हाथसा होता और वो खतम हो जाता है तो उसका इल्याम भी यह बहुत टाइम बाद वो बरी हो जाते हैं समाज की नजर में और दीरे दीरे वो आ जाते हैं कि इनको सताय जा रहा है फिर एक छोटी बच्ची खतम होती है उस परवार में उसका इल्याम भी दोनों बाईयों पर डाल दिया जाता है कि इस बच्ची इनना जादू से मरवा द जाता है कि इनने जादू से या कैसे भी अपने बाप को मरवाया और उनके पीछे इतनी समझ से आ जाती है कि वो घर से निगलने के लिए मजबूर हो जाते हैं परसान हो जाते हैं और समाज में जाते हैं समाज से कहते हैं कि वाई हमारे लिए इनसाब करो तो जब लाश्ट कि आप भी दुआ करें कि ऐसी कहानी कोई आया तो उनके बारे में जो लोग अपना इमान खोच चुके हैं उनके लिए दुआएं करें बस थैंक यू